आपको दादे उत्राखंड कॉंग्रेस का घोशनापत्र जारी हुआ है उत्राखंडी स्वाभिमान शीरसक से घोशनापत्र जारी किया गया स्वक्ति बड़ी कबार उत्राखन विदानसवा चुनाओं के लिए गोश्रापत्र उत्राखन कॉंग्रिस ने जारी कर दिया है क्या कुछ कह रही है प्रिंका गांदी सुनाते हैं ये दुख क्यूं होता है ठीक है हर सरकार आती है जनता की समस्याएं होती है और जो विकास है चाये कितना भी कोई सरकार करे वो कभी पूरा नहीं होता तो हमेशा यह अएसास होता है कि चलो और काम हो सकता था लेकिन सबसे बड़ा दुख तो इस सरकार के कारे को देखकर रिस लिए होता है क्योंकि इन्होंने कुछ नहीं किया इन्होंने जितने बड़े बड़े वादे आपको दिये जितनी आशा से, उमीद से आप समने इनका समर्थन किया उसको तोड़ दिया है जहां जहां मैं जाती हूँ बहुत स्पष्ट होता है कि पिछले पांच सालों में कुछ काम नहीं किया गया पिछले पांच सालों में सिर्फ जो आपकी उमीदे हैं वो तूटी जो आपको वादे किये थे वो तूटे जो पहले काम किया गया था वही आज दिखता है जो हमारी सरकार के दौरान विकास का कार्य था वही आज है उससे आगे कुछ नहीं किया गया हाँ चुनाओ आता है तो बड़ी बड़ी घोशनाएं फिर से होती है उद्घाटन होने शुरू होते हैं और जो प्रोजेक्ट आपने पांच सालों से नहीं किये उनका उद्घाटन आपाज कर रहे हैं ये दिखाने के लिए कि बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें की गई है इस सरक स्कुारी में उत्राखंड और उत्तर प्रदेश के विग्यापन दिखते हैं इतना खिर्चा होता है इन पर लेकिन जो आपके समस्याएं हैं उनको हल करने के लिए इनके पास पैसे नहीं हैं जब हम गोशना करते हैं कि हम कुछ करना चाहते हैं वो स्वाल उठाते हैं कि पै ठीक नहीं है अगर ये करना चाहती थी तो कर सकती थी सच्चाई ये हैं कि आपको डबल इंजन की सरकार का वादा किया लेकिन आज स्थिती इनों ने ये बना दिया है कि पेट्रल डीजल इतना महंगा है इनका ही एंजन ठप हो गया है मैं जब अपनी बेहनों से मिलती हूँ वो मुझे बताती है कि कितनी परेशान है और इसलिए जब आपने आपने नारा आप कह रही थी लड़की हूँ लड़ सकती हूँ तो क्यूं आप खुश होती है इस नारे को सुनके क्योंकि आप जानती है कि आपका जीवन संगर्श का जीवन है आप जानती है कि कुछ भी हो समाज का बोज आप उठाती है महिंगाई का बोज आप उठाती है जो परिस्तितियां है उसका बोज हमेशा महिला उठाती है महिला के पास बहुत जादा मौके नहीं है महिला के पास उसको हमेशा घर भी देखना पड़ता है चाहे वो बाहर जाके खेती में काम करें, वो घर आएगी, वो घर को भी समालेगी, परिवार के सदस्यों को देखेगी, वो सुखी है, वो अच्छे है की नहीं है, सब की सेहत ठीक है की नहीं है, कुरोना की मार हुली, सबसे ज़्यादा बोज फिर से आपने उठाया, लेकिन आपको पूरी तने से नकारा जाता है, जब नेता, राजनेतिक पार्टियां बात करती हैं, तो महिला की बात नहीं करती हैं। पारी राज्य है, आपको मालुम है कि कितनी मुश्किल होती है स्वास सेवाओं को मिलने की, जब आप बिमार पढ़ती हैं, गर्बवती होती हैं, तो अक्सर आपको बहुत दूर जाना पढ़ता है, डॉक्टर से मिलने के लिए, या हस्पताल किसे कोई सुधा लेने के हैं, आपको मालुम होगा कि सबसे ज्यादा बेरोजगारी महिलाओ ने ही है, यहां तमाम महिलाएं बेरोजगार हैं, आशा बहुएं, आंगनवाडी की महिलाएं, उनका मांधे बढ़ाया भी नहीं गया, कितना समय हो गया है, साल हो गये है और उनका मान्दे वही का वही है मैं जानती हूं उत्तर प्रदेश में काम करती हूं वहां आशा बेहने जो है, अंगर्णवाडी की बेहने जो है खूब परेशान है, संघर्ष करती है जब अपनी आवाज उठाती है तो पीती जाती है उनको जेल में डाला जाता है उन पर रासुका की धराएं लगाई जाती है तो आप सोची कि कैसी सरकार चल रही है हर जगे बेरोजगारी है नौजवान बेरोजगार है हम बेरोजगारी की बात नहीं कर रहे हैं चुनाओ के समय यहां के जो राजनियतिक डल है जो सरकार चलाते हैं क्या बात करते हैं यहां कर धर्म की बात करते हैं जाती की बात करते हैं रोजगार की बात नहीं करेंगे ये आपको नहीं बताएंगे कि रोजगार कैसे दिलवाएंगे या कैसे दिलवाएंगे कभी नहीं बताएंगे ये नहीं बताएंगे कि पिछले पात सालों में इन्होंने कितने रोजगार दिये क्योंकि दिये ही नहीं क्योंकि खाली पद पड़े हुए है तो शिक्षा के बारे में आपके लिए सुविधाओं के बारे में कौन सोच रहा है कि सरकार का काम होता है सरकार का काम है आपको सुरक्षित रखना और आपके जीवन को अच्छा बनाना अगर आप आज भाजप्पा की पाँच साल की सरकार के बारे में सोचे अपने मन में जहांक के सोचें कि उन्होंने क्या किया आपके लिए क्या आगे बढ़ पाएं क्या आपके जीवन में कोई सुविधा आई क्या पहले से कोई आसानी हुई आपको जीवन जीने में या आप और भी तरस्त हो गए चाहे महंगाई हो चाहे हमारे किसान भाई हो गन्य का जो बकाया है उसकी इतनी बड़ी समस्या है अब आप सोचिए पूरे देश भर में जो गन्य का बकाया है कितना है 14,000 क्रोड ठीक है प्रधान मंत्री जी ने अपने लिए दो हवाई जहाज खरीदे कितने के 16,000 क्रोड के प्रधान मंत्री जी के दो हवाई जहाज के खर्चे में पूरा गन्य का बकाया हो सकता था पूरा हो सकता था लेकिन उन्होंने क्या चुना अपने लिए दो हवाई जहाज खरीदे लेकिन ये आप मीडिया में नहीं देखेंगे क्योंकि उनकी आलोजना तो मीडिया में होती नहीं है आप तक ये बाते पहुचती नहीं है आप जानते हैं कि किसानों को कितनी परिशानी है कितना तरस्त है आज खाब नहीं मिलती हैं उनको तमाम मुश्किले हैं पेटरल डीजल के दाम जो है इतने बढ़ गए हैं उससे किसानों पर कितना असर पड़ता है करोना आया मैं जानती हूं कि कितने लोग उत्रा खंड से दिल्ली में काम करते हैं किस तरह से उनको कॉंग्रेस पार्टी ने वापिस पहुंचाया मैं जानती हूं कि उनको वहाँ पर भगवान भरो से छोड़ दिया गया एक दिन से दूसरे दिन बताया गया लॉकडाउन है खुद समालो कैसे पहुंचो रहे पैदल पहुंचो खाहिं का बसों का रहा हम इंतजाम करेंगे उत्तरिश के जो प्रवासी थे उनके लिए काम बशों का इंतजाम करेंगे उसको भी माना कर दिया आपको मालूम नहीं होगा लेकिन जो ऑक्सिजन की कमी है उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी हमारा देश दुनिया के सबसे बड़े ऑक्सिजन मैनुफैक्चरर्स में से है हमारे देश में जितना ऑक्सिजन मनता है वो पूरे देश के लिए काफी था हर हस्पिताल में पहुँच सकता था 2020 में करोना आया दूसरी रहर 2021 में थी आपके पास एक साल था उस एक साल में आपने कोई योजना नहीं बनाई आपने ऑक्सिजन का निर्यात किया आपने वैक्सीन का निर्यात किया और जब समय आया तो हिंदुस्तानियों के पास ना वैक्सीन थी और ना उक्सिजन और किस तरह से उत्राखंड के लोगों ने कोरोना को सहा अपने प्यारों को खोया ये आप मुझसे बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि आप किन दिनों से गुजरे तो मैं आप से पूछना चाहती हूँ कि ठीक है ये परिष्टितियां आप जानते हैं आप जानते हैं कि महिला परिशान है नौजवान परिशान है किसान परिशान है दलिद परिशान है जहां देखो परिशानी ही परिशानी दिखती है आप कुछ खरीदने जाते हैं, उमेंगा हो गया, खरीद नहीं पाते आपको किसानी करनी है, उसमें कोई सुविधा नहीं है आपके बच्चों को पढ़ाना है, वो भी नहीं हो पा रहा है बड़े-बड़े उद्योग बंद हो रहे हैं बेचने की योजना हो रही है आप सब देख रहे हैं कि कुछ गिने चुने ओ द्योग पती जो प्रधान मंत्री जी के दोस्त है, उनके करीबी है वही फूल रहे हैं, पल रहे हैं, फल रहे हैं कल का बजट आपने देखा कल के बजट में गरीबों के लिए, मिडल क्लास के लिए क्या था कुछ ने, आज सुभे किसी ने मुझे कहा कि हीरे का दाम सस्ता हो गया है हीरे का दाम सस्ता हो गया और दवा का दाम जादा हो गया, बढ़ गया है तो उत्रखन में कॉंग्रेस ने अपना अचुनावी घोशना पत्र जो है वो जारी कर दिया है